Hello friends, welcome back to the another video. तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईबी इंटेलिजेंस ब्यूरो का। अगर आप यहां पे फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं असिस्टेंट सिक्योरिटी के लिए, मोटर ट्रांसपोर्ट के लिए या एमटीएस पोस्ट के लिए, किसी भी पोस्ट के लिए अगर आप यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं और आपको फॉर्म में photograph, signature and document upload करने में दिक्कत एंड प्रॉब्लम आ रहा है, रिसाइज करने में आपको दिक्कत एंड प्रॉब्लम आ रहा है, कैसे आपको photograph, signature and document upload करना है, ये आपको दिक्कत एंड प्रॉब्लम आ रहा है, तो कैसे करेंगे अपलोड, इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा। अगर हमारा ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करेंगे। किसी प्रकार का क्वेरी होगा तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो आप वीडियो को ज़रा सा भी स्किप नहीं करेंगे, क्योंकि बहुत सारे फोटोग्राफ, सिग्नेचर एंड डॉक्यूमेंट में बहुत सारे कैंडिडेट यहाँ पे मिस्टेक कर देते हैं, जिसके कारण उनका फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है। तो आपको ये गलती नहीं करना है। सबसे पहले इसका जो गाइडलाइन होता है वो आपको रीड करना जरूरी है। तो आप इस आई वाला बटन होता है यहाँ पे आपको क्लिक करना है। आई वाला बटन में आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे इसका जो गाइडलाइन होता है वो आपको देखने को मिल जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, आपका जो फोटो होता है इसका बैकग्राउंड आपको वाइट रखना है। फाइल का साइज आपको 50 के बी से 200 के बी के बीच में आपको रख लेना है। आपका जो फोटो होता है थ्री मंथ से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए और फोटो का जो विड्थ और हाइट होता है वो आपका 350 और 450 के बीच में यहाँ पे होना है। कैसे रिसाइज करेंगे वो भी आपको इसी वीडियो में आपको बताया जाएगा। ऐसे आपका जो सिग्नेचर होता है यहाँ पे आप जैसे इस आई वाला बटन में क्लिक करेंगे तो सिग्नेचर से रिलेटेड जो भी गाइडलाइन होता है वो आपको देखने को मिल जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सिग्नेचर से रिलेटेड ज़्यादा गाइडलाइन यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलता है। बस आपका फाइल का जो साइज होता है वो आपका पचास के बी से सौ के बी के बीच में होना चाहिए। आपको ब्लू पेन का यूज़ करना है या ब्लैक पेन का यूज़ करना है सिग्नेचर करने के लिए। इन दोनों पेन पेन के अलावा आप किसी भी पेन का यूज़ नहीं करना है, ब्लैक या ब्लू पेन का यूज़ करना है। इसके बाद आप यहाँ पे जो भी डोमिसाइल से सर्टिफिकेट आप यहाँ पे अपलोड करेंगे वो आपका 100 के बी से 1 एम बी के बीच में होना चाहिए, जेपीजी या डॉक्यूमेंट फॉर्मेट में। अब चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम रिसाइज करते हैं, इसके बाद मैं आपको अपलोड करके भी दिखाऊंगा। रिसाइज करने के लिए हमको एक एप्लीकेशन का ज़रूरत पड़ेगा जो कि आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जैसे प्ले स्टोर में आते हैं आपको यहाँ पे सिंपली फ़ोटो रिसाइजर यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है। जैसे यहाँ पे फ़ोटो रिसाइजर सर्च करेंगे, इस वाले एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है अपने फ़ोन में। तो सिंपली मैं इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, इस वाले एप्लीकेशन को जैसे आप यहाँ पे ओपन कर लेते हैं तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अगर आप किसी अदर एप्लीकेशन का यूज़ करके आप रिसाइज करना चाहते हैं तो आप रिसाइज कर सकते हैं, बस आपका विड्थ और हाइट होता है वो आपका सही होना चाहिए। अगर आप लैपटॉप या पीसी का यूज़ कर रहे हैं तो उसमें भी आपको सेट कर लेना है, बस आपको विड्थ और हाइट आपको सही सेट करना है। अगर आप इस वाले एप्लीकेशन का यूज़ करना चाहते हैं तो आप प्ले स्टोर से इसको डाउनलोड करेंगे, फ्री वर्जन है, इसके लिए आपको कोई भी फीस वगैरह पेमेंट करने की आवश्यकता नहीं है। फोटो को रिसाइज करने के लिए सबसे पहले आप यहाँ पर सेलेक्ट फोटो में क्लिक करेंगे और आपको फोटो को सेलेक्ट।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं डेमो मात्र के लिए एक फ़ोटो यहाँ पे सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो सिंपली यहाँ पे मैं एक फ़ोटो इस प्रकार यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। पहले इसका मैंने विड्थ और हाइट यहाँ पे रिसाइज कर चुका हूँ, पहले ही यहाँ पे देख सकते हैं, पर इसका फिर से आप लोगों को बताने के लिए मैं आपको रिसाइज करके दिखा देता हूँ। अगर आपको फ़ोटो को क्रॉप वगैरह करना है, रोटेट वगैरह करना है तो यहाँ से आप कर सकते हैं। आपका जो फोटो होता है इस प्रकार यहाँ पर होना चाहिए। आपको सर में किसी प्रकार का कैप वगैरह का यूज़ नहीं करना है। आपको आँख में भी आपको चश्मे या ग्लास का यूज़ नहीं करना है। ऐसे आपका फेस में मास्क वगैरह का यूज़ नहीं करना है। आपका इस प्रकार यहाँ पे फोटो रहना चाहिए, क्लियर यहाँ पे रहना चाहिए। आप देखिए, आप बहुत सारे कैंडिडेट का ये डाउट रहता है कि फोटो में डेट और नाम मेंशन करना है या नहीं करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आप फोटो में डेट और नाम मेंशन करना चाहेंगे तो कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पे नहीं करेंगे तो आपको कोई भी दिक्कत या प्रॉब्लम नहीं होगा। फॉर्म में फोटोग्राफ सिग्नेचर रिजेक्ट नहीं होगा। बोला नहीं गया है इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन में कि फ़ोटो में डेट मेंशन करना है, नाम मेंशन करना है। नहीं भी मेंशन करेंगे तो चलेगा, मेंशन भी करेंगे तो भी चल जाएगा। इस प्रकार बस आपका फ़ोटो होना चाहिए, थ्री मंथ से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए आपका फ़ोटो। रिसाइज करने के लिए आपको सिंपल यहाँ पे रिसाइज टूल का यूज़ करना है। Then आपको ऊपर के स्क्रॉल कर लेना है। जैसे यहाँ पे ऊपर के स्क्रॉल करेंगे आपको फाइल साइज में सिंपल यहाँ पे कस्टम में क्लिक कर देना है। Then आपको यहाँ पे इसका विड्थ और हाइट सेट करना है। विड्थ आपका तीन सौ पचास रहना है, हाइट इसका चार सौ पचास यहाँ पे रखना है। आपको यहाँ पे इस वाले बॉक्स में अनटिक कर लेना है। Then आपको यहाँ पे फाइल का जो साइज होता है वो आपको दो सौ के बी से ज़्यादा नहीं करना है या सौ के बी से आपको ज़्यादा नहीं करना है। तो सिंपल यहाँ पे मैं पचास के बी कर लेता हूँ, पचास के बी से आपको कम भी नहीं करना है। तो यहाँ पे सिंपल यहाँ पे साठ के बी मैं यहाँ पे कन्वर्ट कर लेता हूँ। इसके बाद सिंपल आपको इस वाले के बी में टिक कर लेना है। Then आपको यहाँ पे ओके में क्लिक कर लेना है। आपका फोटो यहाँ पे रिसाइज हो चुका है, देख सकते हैं तीन सौ पचास और चार सौ पचास के बीच में। Then आपको यहाँ पे गैलरी ऑप्शन में आ जाना है। सिंपल यहाँ पे गैलरी ऑप्शन में आना है और आपको सेव कर लेना है अपने गैलरी में। कुछ भी नहीं करना है, बस गैलरी ऑप्शन में आप यहाँ पे टच करेंगे, ऑटोमेटिक ही आपका सेव हो जाएगा गैलरी में। ऐसे आपको सिग्नेचर को भी रिसाइज कर लेना है। तो सिंपली मैं यहाँ पे डेमो मात्र के लिए एक सिग्नेचर यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो कोई भी आप यहाँ पे एक सिग्नेचर ले सकते हैं। Then आपको यहाँ पे क्रॉप वगैरह करना है, रोटेट वगैरह करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पे सिंपली रिसाइज में आ जाना है। Then आपको ऊपर के स्क्रॉल कर लेना है इस प्रकार। Then आपको यहाँ पे फाइल साइज में यहाँ पे आपको क्या करना है, सौ के बी में कन्वर्ट कर लेना है या अस्सी के बी में। तो अस्सी के बी में कन्वर्ट करने के लिए कस्टम में क्लिक करेंगे। Then आपको यहाँ पे अस्सी लिख लेना है। तो सिंपल यहाँ पे आप इस प्रकार अस्सी लिख सकते हैं। Then आपको यहाँ पे ओके में क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका जो सिग्नेचर होता है वो आपका रिसाइज हो चुका है अस्सी के बी में। Then आपको यहाँ पे सिंपली गैलरी ऑप्शन में आना है और आपको सेव कर लेना है। ऐसे ही आपका जो डॉक्यूमेंट होता है वो भी आपको रिसाइज कर लेना है। देखिए यहाँ पे हमारा टेंथ का जो डॉक्यूमेंट होता है यहाँ पे ले लेता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, आपका जो डोमिसाइल जो सर्टिफिकेट होता है उसको आपको रिसाइज कर लेना है। यहाँ पे मैं डेमो के लिए बता रहा हूँ, यहाँ पे टेंथ का सर्टिफिकेट को रिसाइज करके। तो सिंपली आपको क्या करना है, आपको रिसाइज में आ जाना है यहाँ पे और आपको पाँच सौ के बी में क्या करना है, कन्वर्ट कर लेना है। तो सिंपली यहाँ पे आ जाना है ऊपर की ओर। इसके बाद आपको यहाँ पे फाइल साइज में आ जाना है। Then आपको यहाँ पे पाँच सौ के बी देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे पाँच सौ के बी में आपको कन्वर्ट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे गैलरी ऑप्शन में आपको टच करके क्या करना है, आपको सेव कर लेना है गैलरी में ये डॉक्यूमेंट को। अब चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको अपलोड करके दिखा देता हूँ कैसे आपको अपलोड करना है।
अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे photograph, signature and document upload section में आ चुका हूँ। सबसे पहले यहाँ पे क्लिक here to upload में आपको क्लिक करना है। पहले से मैंने यहाँ पे अपलोड कर रखा है, फिर भी आप लोगों को अपलोड करके यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ। सबसे पहले यहाँ पे आपको ब्राउज टू अपलोड में क्लिक कर देना है। Then आपको फाइल को सेलेक्ट करके आपको यहाँ पे अपलोड करना है। तो सिंपली मैंने इस वाले फोटो को यहाँ पे रिसाइज किया था, इसी वाले फोटो को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, अपलोड करेंगे, आपका फोटो अपलोड हो जाएगा। Then आपको यहाँ पे क्लोज में क्लिक कर लेना है। ऐसे आपका जो सिग्नेचर होता है यहाँ पे आपको क्लिक, क्लिक है टू अपलोड में क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे ब्राउज टू अपलोड में क्लिक करके आपको यहाँ पे फाइल को सेलेक्ट कर लेना है। Then आपको यहाँ पे सिग्नेचर को सेलेक्ट करके आपको अपलोड कर देना है। अपलोड करेंगे तो आपको यहाँ पे अपलोडेड यहाँ पे सक्सेसफुली का जो मैसेज होता है वो आपको प्राप्त हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे स्टेट जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट यहाँ पे इसके लिए मैंने यहाँ पे टेंथ का जो सर्टिफिकेट होता है वो मैंने आपको रिसाइज करके बताया है। ऐसे क्या करना है, आपको जो डोमिसाइल या स्टेट जो स्टेट डोमिसाइल जो सर्टिफिकेट होता है वो आपको यहाँ पे रिसाइज कर लेना है। तो सिंपली यहाँ पे मैं अपलोड करके दिखा देता हूँ। ब्राउज टू अपलोड में क्लिक करना है। Then आपको यहाँ पे फाइल को सेलेक्ट कर लेना है। इस प्रकार आपको यहाँ पे अपलोड कर लेना है। तो इस प्रकार यहाँ पे photo signature and document upload कर लेना है। I hope आपको जानकारी पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको जानकारी पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करेंगे। किसी प्रकार का क्वेरी होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो इस यहाँ पे जो भी मैंने यहाँ पे जानकारी आपको यहाँ पे अपलोड करके दिखाई है वो सारी जानकारी यहाँ पे डेमो मात्र के लिए मैंने आप लोगों को बताया है। आपका जो भी एक्चुअल जो डाटा होगा वही यहाँ पे आपको अपलोड करना है। तो चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Take care, bye bye, thank you so much guys video last तक देखने के लिए।